तो हेलो फ्रेंस आज के इस लेक््चर में हम देखने वाले हैं वॉक के बारे में पात क्या होते हैं और इनकी कप डिशन क्या होती हैं तो जितने भी हम देखने käyttरे वाले हैं यहां निकिकर्व क्या होती हैंaulti करते हैं आपके पास पहला topic वाक्स है मैंने कुछ important points लिखे हैं आपके पास वाक की पहला point आपके पास finite alternative sequence of vertices and edges means जो आपके पास एक walk है walk के आपके पास sequence है एक ऐसा sequence है जिसमें आपके पास vertices भी आती है और आपके पास edges भी आते है means आपके पास वर्टेक्स जो लेकिन जो Start हो वह किसी वर्टेक्स है और end किसी Ava एक वर्टेक्स है ठीक, तो means आपके पास वर्टेक्स आएगा फिर as फिर गपास नेज एज फिर एज फिर गप होंगे वह यह जा आपके पास रीपीट नहीं हो इंच अपके बाइख आनि चाहि으면 अपके पास वॉटेक्च में कि आपके पास वेटीज्य के humour क्यों फोर्ट सब्सक्रिक मैं ओधन को bac है बट एजेश आपके पास कभी repeat नहीं होंगे ठीक तो यह पर एक example example से समझते हैं कि walk होता क्या है ठीक है walk क्यों होता आपके पास एक sequence है जिसमें आपके पास start होगा किसी एक vertex से और end होगा किसी एक vertex से ठीक है यह let's suppose मैं start कर रहा हूँ A से end होंगा मैं B पे या यह भी आपके पास possibility है कि मैं start हो रहा हूँ A से और end भी हो जाओ मैं एक A से क्योंकि हमको क्या करना आपके पास यह भी तो वर्टेक्स यह ठीक दोनों चीजे देखते हैं आपके पास क्या क्या चीजे होती है मैं एक बनाना चाहा हूँ जो मैं आपके पास vertex A से vertex D तक पहुच सको ठीक है तो क्या हो सकता है A से start mint क्या है आपके पास एक sequence जो एक vertex से start होगा A 5 B 4 C 6 D यह हो सकता है मैं A S number 5 का use किया B पहुचा S number 4 का use किया C पहुचा S number 6 का use किया D पहुचा ठीक है तो क्या तक पास alternating sequence है alternate means पहले vertex फिर edge फिर vertex फिर edge ठीक है टिंज मींस करती स्टार्टिंग well take से and vertex क्या है बत्के बत्चास ऐव harटेक्ष और क्या है ङांड के पास一次 x जो मैंको करना था मैंको ακ due say gustado न यह होई क्या में इसना customer के अर्ट होना था ठीक है क्या कोई 2 vortices के बीच पे में मेरे पास एक से ज्यादा मौख हो दूरॉसरा कै ओ सकता है मेरे पास a2 d a1 d a2 d में बिजित पहुंस सकता हूं में को तो पहुंसना है a से d तक यह भी ओ सकता है और यह भी ओ bang हो सकता है ठीक है means आपके बाद simple सा कहने का मतलब है कि दो vertices के बीच में मेरे पास एक से ज्यादा walk हो सकते है और जितने भी में पास walk है path है circuit है यह सब चीज में किस में निकालता हूँ आपके पास connected graph में क्या निकालता हूँ connected graph क्योंकि यह disconnected graph में नहीं निकलते हैं ठीक है आपके पास क्या है आपके पावेब डिस्कनेक्टेट सब्सक्राइब और आपके यह निकाल पाओंगा निकाल पांग को तो जितनी चीज पर्लाना कनेक्टी ग्राफiben लिए यह तो हो गया आपके पास walk hey यह चल्ट के आपके पास d अब ऐस सकता कि में उसी वर्टेक्स से start होना है और उसी वर्टेक्स पर end होना है यह भी आपके पास possibility है तो ऐसा भी हो सकता है कि let's suppose मैं a से start हो रहा हूँ और a पर ही end हो रहा हूँ तो क्या-क्या है आपके पास a 2 d 1 a a से start a पर end ठीक है क्या कोई edge repeat हो रही है नहीं यहाँ 2 है यहाँ 1 है ठीक है यहाँ दूसरा आपके पास यह भी हो सकता है a 5 b 4 c 6 d 2 a a पर start a पर end 5 4 6 2 कोई edge repeat नहीं हो रही है तो यह भी possibility है या a b 7 b 4 c 3 a यह भी possibility आप जितने चाहें उतने आप क्या बोलते मैंने बोला कि आपके पास दो vertex है a और a है तो दो vertex आपके पास ठीक है तो उनके बीच में आपके पास number of walks possible है ठीक है अब क्या हो सकता हमाई पास यह दो condition हो गए कि आपके पास starting आपके दूसरा work a है end आपके पास let suppose d है और दूसरे case में starting a है और end भी a है तो normally क्या बोलते हैं अगर आप पास starting vertex और end vertex अलग अलग है तो इनको क्या बोलते हैं open walk क्या बोलते है open walk means आपके पास starting और end vertex अलग अलग जैसे मैंने पहला पर रहा था a और d अलग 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 थे तो वह आपके पास open walk close जिसका starting और end vertex आपके पास same तो आपके पास कोई भी sequence given हो तो आप easily पहसान लें कि वह open है कि close let's suppose मैंने a 3 c 6 d यह कौन सा walk है आपके पास देखिए starting और end क्या है अलग अलग तो यह क्या है आपके पास open अगर मैंने बोल आपके पास b 7 b ठीक है यह यह एक walk है vertex से start हो रहा है vertex पे खतम हो रहा है बीच में एक edge है अब करेंगे पास लेखिए तो यह क्या होगा आपके पास close walk ठीक है तो आप बस initial और final vertex को देख के बता सकते हैं कि आपके पास simple सा walk कितने type के आपके पास walk होते हैं और कुछ आपके पास example और अब देखते हैं आपके पास path क्या होता है और आपके पास circuit क्या होते है close walk ठीक open walk जिसमें आपके इनिशल और final vertex क्या होते है अलग अलग तो open walk से ही आगे हमाए पास बना है किया path और close walk से आगे जो हम conditions लगाते हैं थोड़ा और तो उसमें क्या बन जाता है आपके पास circuit क्या बन जाता है circuit ठीक तो आपके पास जो path है path क्या है एक तरीके का open walk है open walk मीच इनिशल और final vertex क्या होंगे हमेसा अलग ही होंगे second point है no vertex appears more than once means जो भी आपके पास path बनाएंगे उसमें जो भी आपके पास sequence होगा उसमें वर्टेक्स repeat नहीं होगा उसमें क्या होगा vertex repeat नहीं होगा और edges तो edges भी आपके बनाश नहीं होंगी क्यों क्या है एक तरीक आपके पास main condition ही यही होते है कि उसमें edges repeat नहीं होने चाहिए तो आपके पास path कि मैं आपके पास दो main condition हो गई कि आपके पास path में ना ही edges repeat होंगे और ना ही vertex repeat होंगे ठीक पहली चीज़ यह और दूसरी चीज़ यह आपके पास जो initial और final vertex होगा वो क्या होगा हमेशा अलग ही होगा थर्ड है आपके पास number of edges in a path is called the length of the path में जो भी आप sequence बनाएंगे उसमें आपके पास जितने भी number of edges होंगे 5 edges आ रहे हैं तो वो क्या कहलाते हैं उस path की length ठीक तो example समझते हैं कि आपके पास path actually होता क्या है path का means पहली condition आपके पास initial or final vertex अलग-अलग अगर मैं बोलूँ कि आपके पास a 5 b यह क्या कोई path है या नहीं है तो हाँ यह path है क्यूंकि आपके पास initial or final vertex अलग-अलग है और कोई edge भी repeat नहीं हो रही है तो यह कि आपके पास path है आप मैं बोलूँ कि a 2 d 6 c 3 a 5 b क्या यह में पास आपके पास path है तो क्या initial or final vertex दोनों क्या है अलग-अलग है तो यह क्या है एक तरह का open walk है means path के लिए पहले हम देखते हैं कि path क्या होने चाहिए यह open walk होने चाहिए फिर open walk के बाद हम एक और condition लगाते हैं कि उसमें vertex भी repeat नहीं होने चाहिए तो a और b दोनों vertex क्या है अलग-अलग है इसका मीन से क्या open walk है अब देखते हैं क्या कोई इसमें edge repeat हो रही है 2635 as you repeat नहीं हो रही है means simply क्या open walk क्या यह open walk path है या नहीं है अब vertex देखते हैं a d c a a जो आपके पास vertex है वो repeat हो गया यह क्या vertex repeat हो गया तो इसका मीन से यह आपके पास path नहीं है यह क्या है यह आपके पास एक open walk है तो normally आपको check करना है कोई sequence given है यह देखना कि आपके पास वो path है या नहीं है तो पहली चीज़ आप यह देखें कि आप पस initial or final vertex अलग-अलग होनी चाहिए अगर आपके पास initial or final vertex सेम हो गए तो पहली बात तो आपके पास path ही नहीं है दूसी चीज़ है कि सारे के सारे edges अलग-अलग होने चाहिए कोई भी edge repeat नहीं होने चाहिए फिर vertex भी check करें कि सारे vertex भी अलग-अलग हो third let's suppose मैं करता हूँ आपके पास यह self loop अगर किसी graph में self loop है तो उसका sequence को जाएगा b7b क्या यह path है simple आप ज़्याद में सुरी खाली आप जो conditions है वो लगा लीजे initial or final vertex आपके पास अलग-अलग होने चाहिए बट यहां तो same है तो यह भी आपके पास path नहीं है यह भी path नहीं है यह क्या आपके पास path ठीक है let's suppose मैं को एक यह है आपके पास a 5 b e 9 c क्या यह आपके पास path है initial or final आपके पास अलग-अलग है इसका means क्या है अभी यह open walk है आपके पास यहां पर थोड़ा sequence all है B के बाल है आपके पास 8 e 9 c ठीक है initial final आपके पास अलग-अलग यहां आपके पास edges है 5 8 & 9 ठीक है जो edges है वो भी सब अलग-अलग है means अभी तक यह क्या है open walk है अब देखते हैं vertex यहां A है यहां B है यहां E है यहां C है कोई vertex भी repeat नहीं नहीं होरा तो means यह कि आपके पास open walk रहिए अप देख लेकर इसकी निकल यह जाए लैइक एक तो इसकी length क्या फैए यही नमबर ऐदिस कितनी यह ट्री तो इसकी लेंद्ध क्या होगी तो इस तरह कीसर आप पता कर सकते हैं कि कोई भी आपको पास पास path है या नहीं है simple सा आप देखें कि आपके पास जो sequence है उसमें ना ही as repeat होनी चाहिए ना ही what except mia हो रहती है ना ही आपके पास उसमें vertex repeat हो रहे है इसका means वो क्या है आपके पास एक path है तो ये तो था आपके पास path और उसकी conditions तो आएए अब देखते हैं आपके पास की circuit क्या है और उसकी conditions क्या होती है तो आएए अब देख लेते हैं आपके पास circuit क्या होती है उसकी conditions क्या होती है आपके पास circuit क्या है? It's a close walk, means आपके जो circuit है वो क्या होगा, आपके पास close walk और close walk का means आपके पास initial और final vertex क्या होने चाहिए? same और जो close walk है means दूसरी condition कि उसमें कोई edge भी repeat नहीं होने चाहिए, ठीक second condition है कि no vertex appears more than once except initial and final vertex, means जो आपके पास sequence होगा sequence में आपके पास initial and final vertex ही आपके पास repeat होगा क्यों? क्योंकि वो close walk है तो वहीं आपके पास repeat होगा उसको छोड़के और कोई भी vertex आपके पास repeat नहीं होना चाहिए तो simple बोला जाए कि आगर आपके पास कोई sequence है उसको हम कब बोलेंगे कि वो क्या है एक circuit है तो simple उसमें initial and final vertex आपके पास repeat होगा पहली चीज और उनको छोड़के कोई ना vertex repeat होगा और कोई ना edge repeat होगा तो यहीं देख लेते हैं कुछ example let's suppose यह मेरा एक example है अब देखते हैं कुछ sequence बना कि वो आपके पास circuit है कि नहीं है let's suppose मैंने आपके पास बोला कि आपके पास a5b8e क्या यह मेरा आपके पास circuit है circuit के लिए यह क्या आपके पास होना चाहिए पहले close walk तो means initial or final vertex आपके पास same होना चाहिए initial a है final e है यह तो close walk ही नहीं है तो means यह आपके पास circuit ही नहीं है second a5b4c3a ठीक है पहले कि आप प्रूफ करेंगे यह से उस sequence है वह close walk होना चाहिए means अब close walk के लिए पर normal क्या होता है कि वह walk होना चाहिए तो walk का पहली condition कि आपके पास as repeat नहीं होना चाहिए 543 कोई as repeat नहीं हो रहा यह क्या है walk close walk है के नहीं है a and a a tea vertex आपके पास initial of final vertex नहीं हो चाहिए अब आपके पास आपके पास यह आप के बा सरक2020 की नहीं हो 10 कोई भी आप वर्टेक्स ही रिपीट हो रहे है तो मेंस यह च्ईंज कि आपके बास एक statute है ठीक फिस सपूर्स एक लिए है देख लिजे इनिशिल और फाइनल वर्टेक्स सेम है बीच में कोई और वर्टेक्स ही नहीं एज भी है तो एक है तो मिंस यह कि आपके पास circuit है ठीक है एक और देख लिएता है हैं कि यह आपके पास एक वाउक है नहीं है ठीक है डीक तो वाउक में मेंगेज एड़ेट नहीं नहीं चाहिए यहा na पूटके और कोई वर्टक्स यहां कि आपके पास यहां कि यहां कि यह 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 हम निकाल सकते हैं क्योंकि X graph के अंदर मेरे एक से जादा path रह सकते मTo be